फ्रेंड्स, भयंकर तरीके से बालों को लंबा करने के लिए आपको प्याज से बेहतर और कुछ मिल ही नहीं सकता है। जी हाँ फ्रेंड्स, इसके लिए आपको रेड मीडियम साइज़ की दो अनियन को लेना है। आपको सिर्फ रेड कलर की अनियन को ही चूज़ करना है, क्योंकि रेड कलर की onion हेयर ग्रो करने के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। उसके बाद फ्रेंड्स, आपको इसको अच्छे से दोनों साइडों से काट लेना है और इसके छिकल्स को हाथ से या फिर नाइफ़ की हेल्प से उतार लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स, आपको इसे करना है कद्दूकस। फ्रेंड्स, जब आप प्याज कद्दूकस कर लेंगे तब आपको कुछ इस तरीके से नज़र आएगी। उसके बाद आप किसी भी कांच की या फिर स्टील के बाउल में चम्मच की हेल्प से इसको दबा दबा कर आपको इसके रस को निकालना है। फ्रेंड्स, रेड अनियन ही क्यों हमारे हेयर्स को ग्रो करने के लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है? क्योंकि रेड अनियन में सल्फ़र सबसे ज़्यादा पाया जाता है, जो कि हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। जब अनियन हमारे बालों तक पहुंचती है, अनियन का जूस हमारे बालों पर लगता है, तब हमारे जो स्कैल्प का ब्लड सर्कुलेशन तेज़ होता है। जब हम इसे लगाकर अपने हेड की मसाज करते हैं, जब मसाज करने से हमारा ब्लड सर्कुलेशन तेज़ होता है, तब हमारे जो सर की बालों की जो जड़ें होती हैं वो मजबूत होती हैं। और जब हमारे बालों की जड़ें मजबूत हो जाती हैं तो फिर हमारे हेयर्स ग्रो बहुत ही तेज़ी से करते हैं। फ्रेंड्स, आपको इसको इस्तेमाल कैसे करना है और कैसे लगाना है, अब हम ये जान लेते हैं। फ्रेंड्स, रेड अनियन को आपको इस तरीके से इसके जूस को आराम से पहले तो निकाल लेना है। उसके बाद इसमें थोड़ी स्मेल तो आती है, अगर आपको इसकी स्मेल से दिक्कत है तो आप सिर्फ इसे हेड वॉश करने से पंद्रह से बीस मिनट पहले ही अपने बालों पर लगाएं। अगर आपको इसकी स्मेल से कोई भी दिक्कत नहीं है तो आप इसे ओवरनाइट पूरे हेयर्स पर लगाकर भी छोड़ सकते हैं। इससे फ्रेंड्स आपके बाल बहुत ही तेज़ी से ग्रो करने स्टार्ट हो जाएंगे और आपके बाल दुगनी तेज़ी से काले, लंबे, घने, मोटे होने स्टार्ट हो जाएंगे। फ्रेंड्स, अगर आप लोग को वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और फ्रेंड्स, आप लोग को ये उपाय कैसा लगा है और आपको इससे फ़ायदा हुआ है या नहीं, प्लीज़ आप मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और वीडियो को यहाँ तक वॉच करने के लिए आप सभी का दिल से शुक्रिया। Thank you and bye bye.